देश में कहीं भी चुनाव हो, चीन-पाकिस्तान,हिंदू-मुस्लिम, जात पात का जिक्र न हो, यह आखिर कैसे हो सकता है? बिहार में 30 अक्टूबर को दो विधानसभा में उपचुनाव होने हैं और एक बार फिर से बिहार की सियासत में पाकिस्तान, चीन, हिंदू मुस्लिम की एंट्री हो चुकी है। बता दें कि इस वक्त बिहार में महागठबंधन के अंदर RJD और कांग्रेस के अंतर्कलह की खबरें लगातार चल रही हैं और इस पर भाजपा ने तंज करते हुए RJD और कांग्रेस की तुलना चीन और पाकिस्तान से कर दी है और साफ तौर पे कहा है जिस तरीके से चीन और पाकिस्तान का रिश्ता है वैसे ही बिहार में RJD और कांग्रेस का रिश्ता है, क्योंकि पाकिस्तान लाखों जलालत सहने के बाद भी चीन के चरणों में पड़ा रहता है। ठीक उसी तरीके से कांग्रेस RJD के सामने सरेंडर कर चुकी है। RJD वक्त बेवक्त कांग्रेस को उसकी हैसियत का अंदाजा दिलाता रहता है, लेकिन फिर भी कांग्रेस उसके चरणों में पड़ी रहती है और साफ तौर पे कहा है कि कांग्रेस के नेता कुछ भी बड़ा नहीं कर सकते हैं, वो सिर्फ जो है बयानबाजी ही कर सकते हैं, गीदड़ भभकी ही दे सकते हैं। और साफ तौर पे कहा कि आने वाले वक्त में जिस तरीके की स्थिति RJD ने कांग्रेस की कर दी है, उसका बिहार में अपने पैर पे खड़ा हो पाना असंभव है। तो इस तरीके से बिहार की सियासत में एक बार फिर से चीन और पाकिस्तान की एंट्री हो गई है। और इसके अलावा आपको बता दें कि हिंदू मुस्लिम की भी एंट्री हो चुकी है। बाकायदा भाजपा के विस्पत से विधायक haribhushan thakur bachol ने कहा है इस्लामिक स्टेट पूरी दुनिया के देशों को मुस्लिम देश बनाना चाहता है। बता दें कि पिछले दिनों जम्मू कश्मीर में 5 जवान शहीद हो गए, आतंकवादियों ने हमला किया था, जिसके बाद haribhushan thakur bachol ने कहा ये पाकिस्तान की साजिश है, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने सैनिकों को खुली छूट दे दी है और पाकिस्तान का मंसूबा जो है वो कामयाब नहीं हो पाएगा। और साफ तौर पे कहा कि भारत में हिंदू मुसलमान तो साथ रहते हैं, लेकिन हमें अफगानिस्तान, सीरिया और जॉर्डन पर नजर दौड़ानी चाहिए कि किस तरीके से वहां के हालात क्या हैं, और वही स्थिति जो है वो अपने देश में भी पाकिस्तान करना चाहता है। और साफ तौर पे कहा कि उनका धर्म ही वही सिखाता है। यानी एक बार फिर से हिंदू मुस्लिम पॉलिटिक्स के एंट्री बिहार की सियासत में हो गई है। सियासत हो, पाकिस्तान, चीन और हिंदू मुस्लिम का जिक्र न हो, ये हो ही नहीं सकता। तो इस तरीके से बिहार की सियासत में जो है लगातार उठापटक जारी है। एक तरफ महागठबंधन में RJD और कांग्रेस के अंतर्कलह की खबरें लगातार चल रही हैं और ये वक्त रहते नहीं संभला। बाकायदा कांग्रेस ने ये अल्टीमेटम दे दिया था RJD को कि वो अपने प्रत्याशी को हटा ले, लेकिन जब राबड़ी देवी पहुंची तो उन्होंने भी साफ तौर पे कहा था कि दोनों सीटों पर RJD चुनाव लड़ेगी और RJD को कोई चुनाव नहीं हरा सकता। यानी साफ है कि RJD अपने प्रत्याशी को पीछे नहीं हटाने जा रही है और कांग्रेस और RJD के बीच में बयानबाजियों का दौर चलेगा। अगर बता दें कि बड़ी खबर यह भी है कि 20 अक्टूबर को lalu yadav बिहार आ रहे हैं और kanhaiya kumar 22 अक्टूबर को आ रहे हैं। तो इस वक्त बिहार की सियासत जो है वो काफी दिलचस्प होने वाली है। एक तरफ jdu और RJD आमने सामने होगी तो दूसरी तरफ कांग्रेस के नेता, इसके अलावा बता दें कि जो अन्य पार्टियां हैं वो RJD पर निशाना साधती नजर आएंगी। तो ये पूरा मुकाबला है वो काफी दिलचस्प होने वाला है। हमारी नजरें बनी रहेंगी, आप भी जुड़े रहिए हमारे साथ। जैसे ही कोई नया पॉलिटिकल डेवलपमेंट होगा, कुछ नई बयानबाजी होंगी, हम उससे आपको अपडेट करते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।